लोम्री और कववा एक लोम्री पहुत भूखी थी खाने की तलाश में वो यहाँ वहाँ घूम रही थी घूमते घूमते उसने एक कववे को देखा कववे के मूह में रोटी का एक टुकड़ा था उस लोम्री ने उस कव्वे से रोटी के टुकड़े को लेने की ठान ली और एक तरकीब सोची वो उस कव्वे को देखकर बोली बहन तुम कितनी सुन्दर हो जरूर तुमारी आवाज भी उतनी ही मीठी होगी क्या तुम मुझे एक गाना सुनाओगी वो अपनी तारीफ सुनकर बहुत खुश हुई और गाने के लिए उसने जैसे भी अपना मूँ खोला रोटी के टुकड़ा नीचे गिर गया चाला कलोम्री ने जट से उस टुकड़े को उठाया पट से उसे खाया और चलती बनी अभी प्राय मुर्कता को पुरस्कार नहीं मिलता